नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Oppo A16 में या फिर Oppo का कोई और मॉडल है तो उसमें आप यहाँ पे file ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं अपने mobile से pc में या फिर pc से mobile में। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो आपका केबल है, चार्जिंग केबल, वो आप यहाँ पे एक इस साइड कनेक्ट करेंगे और एक आप यहाँ पे सीपीयू में कनेक्ट करेंगे। तो आपके सामने इस टाइप का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे पहले इसको अनलॉक कर लेंगे। अनलॉक करने के बाद यहाँ पे आपको इस टाइप से पॉपअप देखने को मिलेगा। मान लीजिए अगर ये पॉपअप आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ये गायब हो चुका है, तो यहाँ से आप स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ से आप इसको ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक छोटा सा ग्रीन कलर का ये सिस्टम यूआई देखने को मिलेगा। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इसको ऐसे करके, तब ये पॉपअप दोबारा से आपको शो हो जाएगा। और अगर मान लीजिए ये शो नहीं हो रहा है आपके फ़ोन में, तो यहाँ पे एक बार आपको केबल चेंज करके देख लेना है। हो सकता है केबल में प्रॉब्लम हो या फिर जो आपका सीपीयू है उसका पोर्ट चेंज कर लेंगे, एक पोर्ट से दूसरे पोर्ट में लगा के देख लेंगे तो ये कनेक्ट हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ये देख लेना है कि अभी तो ये नॉर्मली चार्जिंग पे कनेक्ट होता है और अभी आपको file ट्रांसफ़र करना है, तो यहाँ पे आप इस पे क्लिक कर लेंगे सेकंड नंबर वाले पे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कनेक्ट हो जाएगा और पॉपअप देखने को मिल जाएगा pc में। तो यहाँ पे आप माई कंप्यूटर पे या फिर दिस pc पे चले जाएंगे। विंडो टेन है या विंडो सेवन है वो आप देख लेंगे। तो यहाँ पे कंप्यूटर्स पे जाके आप देख सकते हैं कि आपका फ़ोन यहाँ पे शो हो रहा है। आप इस पर क्लिक कर लेंगे, इस पर क्लिक कर लेंगे और मैक्सिमम चीज़ें आपकी DCIM में होती है, यानी कि आपके कैमरे में होती है। तो यहाँ से आपको ट्रांसफ़र करना है या फिर आपको pc में से इसमें ट्रांसफ़र करना है, वो मैं आपको बता देती हूँ। और लेकिन आपको यहाँ पे एंड्रॉयड नहीं छेड़ना है और यहाँ से कोई file डिलीट नहीं करनी है। तो मैं DCIM पे चली जाती हूँ, कैमरा पे, और कैमरा पे जाके आप देख सकते हैं कि चार पिक्चर्स हैं और यहाँ से मैं इन दोनों फाइल्स को सेलेक्ट कर लूँगी, राइट क्लिक करूँगी और यहाँ से कॉपी करना है तो कॉपी कर लेंगे या फिर कट करेंगे तो यहाँ से ये डिलीट हो जाएगा, डायरेक्ट वहाँ पे कट पेस्ट हो जाएगा, ठीक है। और कॉपी करेंगे तो एक file आपकी यहाँ पे भी कॉपी रहेगी, एक file वहाँ पे कॉपी हो जाएगी। तो अभी मैं यहाँ पे इसको कट कर लेती हूँ। मैंने कट कर लिया है, मिनिमाइज़ करके यहाँ पे इसको पेस्ट कर दूँगी। अब मान लीजिए यहाँ से कोई photo है, ये जो दो फ़ोटोज़ हैं इसको कॉपी करना है या फिर पेस्ट करना है उधर, तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेती हूँ और आपको वापस से उसी file पे चले जाना है, DCIM पे चली जाऊँगी और यहाँ पे वो चीज़ मैं पेस्ट कर दूँगी। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो चीज़ पेस्ट हो गई है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे कोई भी data transfer कर सकते हैं। तो इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पे विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।